नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे गवेषात्मक शैली। गवेषात्मक शैली किसे कहते हैं, इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड तथा लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है तथा hindi MA, ठीक है ना, hindi MA और UGC NET की परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। अगर प्रश्न पूछा भी ना गया हो तो ये आपको जानना अति आवश्यक है कि गवेशात्मक शैली किसे कहते हैं, ठीक है ना। तो इसी पर हम गौर करेंगे। तो देखते हैं हम गवेश। गवेश का अर्थ होता है खोजना, ठीक है ना। गवेश का अर्थ क्या होता है? खोज करना, मतलब नए नए बिंदुओं पर जब हम खोज करते हैं उसे ही हम कहते हैं गवेश। अर्थात किसी भी विषय का तथ्यों के साथ प्रतिपादन करना, ठीक है ना। जैसे कि आप मोहनजोदड़ो सभ्यता के बारे में निबंध लिख रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा? खोज, यानी कि उसकी खोज करनी पड़ेगी, तथ्यों को जुटाना पड़ेगा। अयोध्या, अयोध्या के ऊपर आप कुछ विषय वस्तु लिखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उसकी खोज करनी पड़ेगी, तथ्यों की खोज करनी पड़ेगी। किसी महापुरुष के बारे में जब आप कुछ लिखते हैं तो उसके बारे में भी आपको खोजना पड़ेगा। तो खोजने को ही कहते हैं हम गवेश। समझ में आया आपको? अब देखते हैं हम, जब लेखक अपने निबंधों में, जब लेखक अपने निबंधों में समाज, धर्म, इतिहास, पुराण तथा राजनीति का विवरण तथ्यों को जुटाकर करता है, ठीक है ना। यानी कि पहले के जमाने में राजनीति किस प्रकार की हुआ करती थी, ठीक है ना। चाणक्य के जमाने में और अलग अलग जो मुगल राजा थे, जो राजपूत राजा थे, उनके जमाने की राजनीति का तथ्य जुटाने पड़ेंगे हमको। पुराण, यानी कि जो राम है, कृष्ण है, पुराण से संबंधित हैं, तो इनके जन्म, इनकी मृत्यु, इनके जीवन से जुड़े हुए तथ्यों को जुटाना पड़ेगा, खोज करनी पड़ेगी। इतिहास मतलब जो हमारे राजा महाराजा हैं वो धर्म, यानी कि जो हमारा धर्म है उससे जुड़े हुए तथ्यों की खोज करनी पड़ेगी और हमारा समाज किस प्रकार का होता था उसकी खोज करनी पड़ेगी। तो का विवरण तथ्यों को जुटाकर करता है। एक एक बिंदु पर लेखक बारीकी से खोज करता है, यानी कि एक एक बिंदु की लेखक बारीकी से क्या करता है? खोज करता है। उसके पश्चात वह अपने गवेषात्मक निबंधों को आकार देता है। उन निबंधों में गवेषात्मक शैली होती है। समझ में आई आपको? गवेश मतलब क्या होता है? खोज करना, यानी कि किसी भी बिंदु पर जब हम बारीकी से खोज करते हैं और उसका विवरण पाठकों के सामने प्रस्तुत करते हैं तो उसे कहते हैं हम गवेषात्मक शैली। ये कई प्रकार के निबंधों में पाई जाती है, जैसे कि देखिए hindi साहित्य का इतिहास, का लेखन किसने किया है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो कैसे किया है? hindi साहित्य की खोज की उन्होंने, उसके तथ्यों को जुटाया है उन्होंने, उसके बाद उसका लेखन किया है। तो ये किस, इसके रचयिता कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। इसी प्रकार है एक निबंध महापुरुष श्री कृष्ण। तो महापुरुष श्री कृष्ण के रचयिता कौन है? वासुदेव शरण अग्रवाल। तो इन्होंने भी श्री कृष्ण के जीवन से जुड़ी हुई जानकारियों की खोज की है तथा तथ्यों को जुटाया है, उसके बाद इन्होंने इस निबंध को आकार दिया है। ऐसा नहीं कि हवा में तीर चला दिया सिर्फ, समझे। अगला है बाण भट्ट की आत्मकथा। इस निबंध के लेखक है हजारी प्रसाद द्विवेदी। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा, ठीक है ना। और आप अब गवेषात्मक निबंधों को आसानी से लिख भी सकेंगे। धन्यवाद।